Dear student, we have to discuss MDG 8, Millennium Development Goal 8. Develop a global partnership for development. देखिए, हमारे पास जब हम 100 कंट्रीज़ की बात करते हैं तो उनमें दो किस्म के ममालिक शामिल हैं, एक डेवलप कंट्रीज़, दूसरा डेवलपिंग कंट्रीज़। अब दोनों के अलग-अलग रोल हैं। जो डेवलप कंट्रीज़ हैं उनके पास रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं है। जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, जो इसके पार्टनर बन गए हैं, जो इसका अब एक हिस्सा हैं, उनके लिए जो सबसे बड़ा इशू था रिसोर्सेज का, कि इन तमाम चीज़ों को जिनको हमने एडमिट किया है, आइडेंटिफाई किया है, उसके ऊपर हमने प्लान बनाया है, इस प्लान के मुताबिक अब उसको टारगेट्स को अचीव करने के लिए वी नीड द फंड्स। अब जो ये फाइनेंशियल मैकेनिज्म था कि अब ये जो एडिशनल फंड्स आएंगे फॉर हेल्थ या एजुकेशन, इसको कैसे मैनेज किया जाएगा। पार्टिकुलरली जब हम बात करते हैं वैक्सीन की, कि वैक्सीन की जो मार्केट प्राइस है वो बहुत ज़्यादा है। अब अगर हम उस मार्केट प्राइस को सामने रखते हुए मैन्युफैक्चर से अगर हम लेते हैं तो जो हमारे डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वो तो इसको अफोर्ड ही नहीं कर सकते। हम एक तरफ क्लेम ये कर रहे हैं, हम कहते हैं कि जी हमारे पास हर पैदा होने वाला बच्चा जो है उसको हमने वैक्सीन लगानी है, हमने मदर की हेल्थ को सामने रखना है, उसको वैक्सीनेट करना है, फिर हमने न्यूट्रिशन को भी देखना है, बैलेंस डाइट को भी देखना है। अब जब फोकस हम कर लेते हैं वैक्सीनेशन के ऊपर, पार्टिकुलरली जब हम बात करते हैं वैक्सीनेशन के ऊपर, तो वैक्सीनेशन से रिलेटेड फंड्स की बात आती है। और जब हम फंड्स की बात करते हैं तो वो हमारे पास जितना उसके लिए फाइनेंस चाहिए, डेवलपिंग कंट्री के पास उतना फाइनेंस नहीं है।
उसके लिए क्या किया गया कि उसके लिए एक यूँ समझ लें कि मैन्युफैक्चरर्स के दरमियान एक हेल्दी कंपटीशन करवाया गया और वो कंपटीशन करवाने के बाद उसकी डिमांड को देखा गया, उनको अट्रैक्ट किया गया कि आप इसकी प्राइस को नीचे लेके आए। इसका मतलब है कि पहले नंबर पे तो एक हेल्दी कंपटीशन करा के वैक्सीनेशन की जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां हैं उनके साथ अलाइन करके इस बात पे लाया गया कि आप इसकी कास्ट को रिड्यूस करें। पहला तो ये काम किया गया। दूसरा, उसकी इकोनॉमी को कंट्रोल करने के लिए डेवलप्ड कंट्री जो है उन्होंने एक पूल बनाया फंड का। उस पूल के ज़रिए डेवलपिंग कंट्रीज़ को जहाँ जहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी उन्होंने उस पूल फंड में से उनको हेल्प करने के लिए फैसला किया गया। अब इससे क्या हुआ कि ये हमारे जो हेल्थ का पोर्शन था और उस हेल्थ के अंदर जो हमारी वैक्सीनेशन का प्रोसेस था और उस वैक्सीनेशन के अंदर जो उसकी कास्ट थी, उस कास्ट को डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए रिड्यूस करने के लिए पहला काम क्या किया गया? नंबर एक कि उसकी कास्ट जो एक हेल्दी कंपटीशन करवाने के बाद कंपनियों के दरमियान उसकी कास्ट को नीचे लाया गया। दूसरे नंबर पे क्या किया गया कि उनके हेल्थ बजट के जो प्लान है उसके अंदर इसको ऐड किया गया। तीसरे नंबर पे क्या किया गया कि जो डेवलप कंट्रीज हैं उन्होंने एक पूल बना लिया और वो पूल बनाने के बाद उन्होंने फंड्स वहाँ पे देने शुरू कर दिए for the purpose of vaccination, for the purpose of health, यानी वो हेल्थ के वो पैरामीटर्स जो कि डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए चाहिए और उस टारगेट को अचीव करने के लिए हमने जितने भी हमें हमारे पास जितने भी डेवलपिंग कंट्री के पास रिसोर्सेज हैं उसको मीट करने के लिए वो अपने रिसोर्सेज जनरेट करेंगे। उसके बाद जो रिसोर्सेज कम पड़ जाएंगे उसमें डेवलप कंट्रीज अपना रोल प्ले करेंगे। तो इस तरीके से जो है ना इससे बेहतर हुआ कि जो फिनांस की सपोर्ट थी वो जो है ना उसने डेवलप कंट्रियों ने डेवलपिंग कंट्रियों को जब प्रोवाइड की तो इसमें ये बात बताने में यकीनी तौर पर वो कामयाब हो गए कि हम जो वैक्सीनेशन का प्रोसेस है हम उसको मैक्सिमम कर सकते हैं।